अगर कोई भारतीय इस वीडियो को सुन रहा है तो इसे आगे पहुंचाए। आजकल हिंदू राष्ट्र बनाने की बात हो रही है, क्या हिंदू राष्ट्र बनाने से राम राज्य आ जाएगा? क्या आपको पता है भारत गुलाम क्यों बना? भारत के निवासियों में आपस में काफ़ी मतभेद हुआ करते थे, जो एक दूसरे का साथ अपने स्वार्थ बस दिया करते थे, जिसका फ़ायदा पहले मंगोलों ने फिर अंग्रेज़ों ने उठाया और भारत को गुलाम बनाया। आज हमें सत्तर पचहत्तर साल हो गए हैं आज़ाद हुए, लेकिन आज़ाद हम सिर्फ शारीरिक रूप से हो गए हैं, लेकिन मानसिक रूप से अभी हम गुलाम हैं। क्यों गुलाम हैं? इसकी मेन वजह यह है कि सबसे ज़्यादा अंग्रेजी भाषा को प्रचलित करना, सबसे ज़्यादा अंग्रेजी भाषा को अपनाना, अपने दिनचर्या में अपनाना, सबसे मेन कारण यही है। क्यों? क्योंकि अपनी मातृभाषा को हम भूलते जा रहे हैं। अब जैसे मान लीजिए सभी के भारत है, भारत के अंदर में कितने राज्य हैं, सभी राज्य की अपनी अपनी भाषाएं हैं, अपनी अपनी मातृभाषाएं हैं। भारत की राष्ट्रभाषा हिंदी है, लेकिन अंग्रेजी के सामने लोग अगर हिंदी बोलते हैं तो उनको शर्म आती है। अपनी मातृभाषा, अपनी राष्ट्रभाषा बोलने में लोगों को शर्म आती है। इससे शर्म की बात और क्या होगी। भारतीय शिक्षा पद्धति पहले कैसी हुआ करती थी? ब्रिटिश अधीनता से पूर्व भारत की शिक्षा व्यवस्था लंबे समय तक गुरु शिष्य की परंपरा पर आधारित रही। आधुनिक विद्यालयों के विपरीत उस समय छोटी छोटी पाठशालाएं हुआ करती थी, जहां स्थानीय शिक्षक या गुरु द्वारा बच्चों को ज्ञान प्राप्त कराया जाता था। 1850 तक भारत में गुरुकुल की प्रथा चलती आ रही थी, परंतु मैकाले द्वारा अंग्रेजी शिक्षा संक्रमण के कारण भारत की प्राचीन शिक्षा व्यवस्था का अंत हुआ और भारत के कई गुरुकुल बंद हुए और उनके स्थान पर कॉन्वेंट या पब्लिक स्कूल खोले गए। जिन अंग्रेज़ों ने हमारी शिक्षा व्यवस्था को ख़त्म किया, उन्हीं के हम गुणगान कर रहे हैं। अंग्रेजी कितनी एक छोटी भाषा है। अंग्रेजी में मान लीजिए जैसे सूर्य है, अब सूर्य को इंग्लिश में अगर बोलेंगे सन के अलावा कोई और शब्द हो तो बता दीजिए क्या बोलेंगे, लेकिन अगर उसी को हिंदी में देखें, अपने भारत देश में कितने तरीके से उसे बोला जाता है। अब जैसे सूर्य है, सूर्य के कितने नाम हैं? दिनकर, प्रभाकर, दिनाकर, भानु, भास्कर, आक, आदित्य, दिनेश, मित्र, मार्तंड, मंदार, पतंग, विहंगम, रवि, प्रभाकर, अरुण, अस्तुमाली और सूरज, इतने सारे नामों से जाने जाते हैं। भारत में किसी भी शब्द का आप ले लीजिए, जैसे महिला का ले लीजिए या वाइफ बोलेंगे, लेकिन अगर उसी को भारत की भाषाओं में देखा जाए तो क्या क्या बोलते हैं? नारी, जननी, माता, रमणी, कांता, वनिता, महिला, स्त्री, सुंदरी, गृहिणी, जनाना, वामा, लक्ष्मी, देवी, पत्नी आदि नामों से जाना जाता है। अनेक और शब्द हैं जो कि अथाह भाषा है। हमारा भारत की जो है कि भारत की ही नहीं पूरे विश्व की सबसे प्राचीन भाषा संस्कृत है। संस्कृत से ही सारी भाषाओं का जन्म हुआ, चाहे वो तमिल, तेलुगु, मराठी, कन्नड़, कोई भी भाषा हो, सभी का जन्म संस्कृत से हुआ। लेकिन आज के समय में संस्कृत बोलने वाले कितने लोग हैं? बहुत कम आपको मिलेंगे। क्यों? क्योंकि अंग्रेजी भाषा का इतना ज़्यादा प्रचलन हो चुका है कि लोग अपनी मातृभाषा, अपनी राष्ट्रभाषा बोलने में हिचकिचाहट होती है। इतने हम जकड़ गए हैं। सिर्फ भाषा का ही नहीं, वेशभूषा का ले लीजिए, आजकल अंग्रेजी प्रचलन इतना ज़्यादा चल गया है कि लोग अपनी भारतीय संस्कृति का पहनावा भूल चुके हैं, जो कि अंग्रेजी sabhyata को इतना हावी हो गया है, हर कोई अंग्रेज बनना चाह रहा है। आज के समय में ना तो हम पूरी तरह से भारतीय हैं और ना ही पूरी तरह से अंग्रेज हैं। हम बीच में अटके हुए हैं और लटके हुए हैं। जैसे कि एक कहावत है कि धोबी का कुत्ता ना घर का ना घाट का, वही हालत आजकल हो गई है। क्यों? क्योंकि हम पूरी तरीके से ना तो भारतीय बन पा रहे हैं, ना ही पूरी तरीके से अंग्रेज बन पा रहे हैं। हम अपनी भारतीय संस्कृति को भूलते चले जा रहे हैं। जिस दिन हमने अपनी भारतीय संस्कृति को अपनाना शुरू कर दिया, अपनी भारतीय चीज़ों को अपनाना शुरू कर दिया, अपनी भारतीय चीज़ों की मान्यता देना शुरू कर दिया, उस दिन भारत जो है एक हिंदू राष्ट्र क्या एक राम राज्य में स्थापित हो जाएगा। लेकिन जब तक हमें अपने भारत।
jab tak hamen apne Bhartiya sabhyata par गर्व नहीं होगा तब तक ऐसा कभी हो नहीं सकता है, सिर्फ कल्पना मात्र रहेगी। Jay Hind, Jay Bharat.